आज हम लोग पढ़ेंगे अध्याय चार का भाग एक है ये, जिसका नाम है अध्याय चार का मुगल साम्राज्य। मुगल साम्राज्य के जब भी बात आती है तो उससे पहले आपको यह समझना होगा कि भारतीय उपमहाद्वीप, भारतीय उपमहाद्वीप का मतलब है भारत और उसके पड़ोसी देश। तो यहाँ पे क्या है कि अलग-अलग लोगों की अलग-अलग संस्कृतियां हैं, अलग-अलग धर्म है, यानी कि अधिक विविधताएं हैं। तो ऐसे जगह पे शासन कर पाना बहुत ही बहुत ही कठिन कार्य था। अपने पूर्ववर्तियों, पूर्ववर्ती यानी कि पहले के जो शासक थे उसके उल्टा मुगलों ने एक साम्राज्य की स्थापना की और वह कार्य पूरा किया जो अब तक केवल छोटी अवधियों यानी कि थोड़े समय के लिए ही संभव जान पड़ता था। ऐसा माना जाता था कि इतने बड़े उपमहाद्वीप पर, इतने बड़े क्षेत्र पर जहाँ पे कि अलग-अलग लोगों की अलग-अलग मान्यताएं हैं, अलग-अलग संस्कृतियां हैं, तो ऐसे जगहों पे लंबे समय तक शासन कर पाना, उसको एकजुट रख पाना बड़ा ही मुश्किल है, जबकि मुगलों ने यह कार्य किया। सोलहवीं सदी के उत्तरार्ध, सोलहवीं सदी का उत्तरार्ध का मतलब हुआ कि 1550 के बाद, 1550 के बाद से उन्होंने दिल्ली और आगरा से अपने राज्य का विस्तार शुरू किया और सत्रहवीं शताब्दी में लगभग संपूर्ण उपमहाद्वीप पर अधिकार प्राप्त कर लिया। उन्होंने प्रशासन के ढांचे तथा शासन संबंधी जो विचार लागू किए, उनके राज्य के पतन के बाद भी वह टिका रहा। यह एक ऐसी राजनीतिक धरोहर थी जिसके प्रभाव से उपमहाद्वीप में उनके बाद, उनके पश्चात यानी कि उनके बाद आने वाले शासक अपने को अछूता न रख सके। आज भारत के प्रधानमंत्री स्वतंत्रता दिवस पर मुगल शासकों के निवास स्थान यानी कि मुगल शासक जहां रहते थे, जहां से अपना शासन व्यवस्था चलाते थे, वही लाल किला जिसको शाहजहां ने बनवाया था, ये आप देख सकते हो, ये ये लाल किला है और यही से प्रतिवर्ष भारत के प्रधानमंत्री ध्वजारोहण करते हैं। कब? पंद्रह अगस्त को। अब हम जैसा कि आप लोगों ने थंबनेल में देखा है उस को हम समझते हैं कि आखिर mughal kaun the, mughal kaun the. मुगल की अगर बात करें तो ये दो महान शासक वंशों के वंशज थे, महान शासक। माता की ओर से वे चीन और मध्य एशिया के मंगोल शासक थे। देखिए, कोई भी जो होता है दो पक्ष होता है, एक होते, एक है माता, माता के पक्ष, माता का पक्ष, और दूसरे है पिता, तो पिता के पक्ष। तो माता के पक्ष से मंगोल शासक, मंगोल शासक था कौन? चंगेज खां, जिसकी मृत्यु कब हुई है? 1227 में। उसके उत्तराधिकारी थे। और पिता के की बात अगर करें तो पिता के तरफ से वो तैमूर यानी तुर्की के एक शासक था। ईरान, इराक और वर्तमान में जो तुर्की है उस सबको मिला के एक जो जगह बनी थी उसके शासक था तैम, उसके शासक थे तैमूर, और तैमूर की मृत्यु 1404 में हुई है। उनके वंशज थे। किसके तरफ से? पिता के तरफ से। अब इसको अगर हम समराइज करें तो ऐसे समझिए कि माता के ओर से वो चंगेज खां के साथ वंशज थे, चंगेज खां के वंशज थे और पिता के ओर से वो तैमूर के वंशज थे। परंतु इसमें बात क्या थी कि वो चंगेज खां के वंशज यानी कि मुगल और मंगोल कहलवाना पसंद नहीं करते थे। ऐसा इसलिए था क्योंकि चंगेज खां से जुड़ी स्मृतियां यानी कि यादें सैकड़ों व्यक्तियों के नरसंहार से संबंधित थी। जबकि अगर आप हकीकत के इतिहास को पढ़े, यहाँ पे ncert सरकार के पक्ष में लिखी जा रही है, जाती है, तो अगर आप रियल हिस्ट्री पढ़ेंगे, अलग-अलग राइटरों के अलग बातें अगर पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि उनके रूह, रूह यानी कि आत्मा में, उनके अलग-अलग रग रग में मुगल के का ही यानी कि चंगेज खां की, की ही आदत उनमें विद्यमान थी, यानी कि उनमें पाया जाता था। लेकिन ये फिर भी अपने आप को मुगल कहलाना शुरुआत में पसंद नहीं करते थे। यही स्मृतियां मुगलों के प्रतियोगी उज्बेकों से भी संबंधित थी। उज्बेक से भी मुगल के ये प्रतियोगी थे, यानी कि ये कॉम्पिटिटर थे। दूसरी तरफ मुगल तैमूर के वंशज होने पर गर्व का अनुभव करते थे, ज्यादा गर्व, क्योंकि उनके जो महान पूर्वज थे यानी कि ये जो चंगे तैमूर थे, उन्होंने ते, तेरह सौ अंठानवे में दिल्ली पर कब्जा कर लिया था। अब जरा चित्र दो को देखिए, ये आप देख रहे हैं, यहाँ पे आप देखिए, ये है तैमूर, तैमूर लंग इनका पूरा नाम है। और इसके बाद ये जो चित्र बना है यह है 1702 से 1712 के बीच का बना हुआ। और दाहिने तरफ से अगर चले तो अब आप यहाँ पे ये देखिए, ये है दाहिनी ओर, ये है यहाँ पे इन, इनका नाम है मीरन शाह। ये मुगल सम्राट बाबर जो थे उनके लकड़ दादा, लकड़ दादा का मतलब यहाँ पे ये है कि दादा के दादा। और उसके बाद ये जो आप देख रहे हैं ये है अबू सईद दादा थे। और इधर अगर आप देखोगे तो ये जो आप देख रहे हो ये मोहम्मद मिर्जा बाबर के परदादा, और उसके जस्ट बगल में आप देख सकते हो यह है उमर शेख जो बाबर के पिता थे, यानी कि बाबर के पिता का नाम उमर शेख था। अब अगर इधर से अगर बात करें तीसरे चौथे और पांचवें नंबर पे, तीसरे चौथे और पांचवें नंबर पे यहाँ पे आप देख सकते हो यह है बाबर, यहाँ पे यह है बाबर, और इधर यह है हुमायूं, फिर है अकबर, और फिर यह है जहांगीर, और यह है शाहजहां, और यहाँ पे यह है औरंगजेब। तो इस तरीके से ये चित्र इनका है। अब आगे हम बढ़ते थे बढ़ते हैं। उन्होंने अपनी वंशावली का प्रदर्शन चित्र बनवा कर किया। प्रत्येक मुगल शासक ने तैमूर के साथ अपना चित्र बनवाया, जैसा कि अभी हमने चित्र एक को में देखा है।
अब आगे देखिए, यह है, देखिए यह है मुगल सैन्य अभियान। तो मुगल के पहले शासक थे बाबर, जिनका शासनकाल 1526 से 1530 के बीच में रहा। चौदह सौ चौरानवे में जब ये इन्होंने फरगना राज्य का उत्तराधिकार प्राप्त किया, उस समय इनकी उम्र केवल 12 वर्ष की थी। मंगोलों की दूसरी शाखा जो थी वह उज्बेक के आक्रमण के कारण उन्हें पैतृक गद्दी छोड़नी पड़ गई। अनेक वर्षों तक, यानी दूसरी गद्दी की बात हो रही है यहाँ पे, दूसरे तरफ की बात हो रही है, यानी कि दूसरी शाखा की बात हो रही है, तो वो कई वर्षों तक भटकने भटकते रहे। हालांकि अगर इसके अनुसार देखें तो ये 10 वर्ष होता है, लेकिन ये कह रहे दूसरी शाखा, ये जो पहली शाखा के ये शासक थे, उत्तराधिकार थे, लेकिन दूसरी शाखा जो इनकी थी वो 1504 में उस पर ये कब्जा कर पाए थे और उसने 1526 में दिल्ली पर आक्रमण कर दिया। और दिल्ली के उस समय कौन शासक थे? इब्राहिम लोदी। और 1526 में उनके साथ पानीपत के मैदान पर, पानीपत इस समय कहाँ है? हरियाणा में। तो पानीपत के मैदान पर उन्हें हराया और दिल्ली और आगरा पर कब्जा कर लिया। किसने? बाबर ने। तालिका एक अभी हम देखेंगे, मैं मुगलों के प्रमुख सैन्य अभियान को दिखाया गया है। अभी से ये कहा जा रहा है कि ध्यान से देखिए। अब अगर इसमें आप देखेंगे, इसमें आप ये देखेंगे कि अफगान मुगल सत्ता के लिए उस समय खतरा थे। मुगल, मुगलों और अहोम, अहोम एक जाति है जिसके बारे में अध्याय सात में हम लोग पढ़ेंगे, सिख जिसके बारे में अध्याय आठ और दस में पढ़ेंगे, मेवाड़ और मारवाड़ जिसके बारे में अध्याय नौ में इसका जिक्र किया गया है कि इनके संबंधों पर अगर गौर करें, थोड़ा सा मेवाड़ के बारे में मैं आपको बता देता हूं। तो मेवाड़ के शासक थे राणा सांगा, और राणा सांगा के बाद उनके उत्तराधिकारी उदय उदय सिंह, और फिर उसके उसी उदय सिंह के पुत्र महाराणा प्रताप, महाराणा प्रताप सिंह। तो महाराणा प्रताप सिंह से अंत समय तक अकबर की बनी नहीं और अकबर के साथ इन, उनका मुठभेड़ चलता रहा था। सफाविद एक अलग तरह का है, ये जैन गो, गोलकुंडा सफाविद एक विशेष प्रकार का, एक विशेष प्रकार के आ, कह सकते हो इस्लाम को मानने वाले एक समूह थे। अकबर और हुमायूं के संबंध संबंध इनके साथ कभी अच्छे रहे, कभी खराब हो गए। अब अगर बात करें तो पानीपत के युद्ध में, यानी कि पानीपत की पहली लड़ाई 1526 ईस्वी में, पानीपत की पहली लड़ाई में क्या अंतर था बाकी लड़ाइयों से? तो बाबर ने पानीपत की पहली लड़ाई में तोप का प्रयोग किया था, गोलीबारी गोलाबारी सबसे पहले इसी युद्ध में किया गया था। अब देखिए तालिका एक है मुगल सम्राट। तो मुगल सम्राट की बात करें तो बाबर 1526 से 1530 तक भारत में रहे थे। तो उसमें सबसे पहला इन्होंने युद्ध किया पानीपत के मैदान पर, जिसमें इब्राहिम लोदी को हराया।
और इब्राहिम लोदी के समर्थक थे अफगान, उनको भी हरा दिया गया, हरा दिया। 1527 में खा, खानुआ खानुआ में राणा सांगा, राजपूत राजा और उनके समर्थकों को हराया और 1528 में चंदेरी में राजपूतों को हराया। अपनी मृत्यु से पहले दिल्ली और आगरा में मुगल नियंत्रण नियंत्रण उन्होंने स्थापित कर दिया। अब इनके उत्तराधिकारी हुए हुमायूं। इन्होंने दो, दो चरण में भारत पर शासन किया, एक 1530 से 1540 और फिर 1555 से 1556, एक ही एक या दो वर्ष कह सकते हो कि इन्होंने शासन किया। आखिर ऐसा क्यों हुआ, ये बीच में इनकी गैपिंग क्यों हो गई, अब उसके बारे में हम इसमें जानते हैं। देखिए, हुमायूं ने अपने पिता की वसीयत के अनुसार, वसीयत कहते हैं ऐसे डॉक्यूमेंट, ऐसे कागजात जिन पे ये दिया जाता है कि ये जो जायदाद है, ये पूर्वजों की जायदाद किन किन को कितनी मिलेगी। जायदाद का बंटवारा किया, प्रत्येक भाई को एक एक, एक प्रांत मिला। उसके भाई मिर्जा कामरान, वो महत्वाकांक्षी था, यानी कि उनकी कह सकते हो कि आज के भाषा में लालची था, के कारण हुमायूं अपने अफगान प्रतिद्वंद्वियों के सामने फीका पड़ गया। शेर खान ने हुमायूं को दो बार हराया। पहली बार कब? पंद्रह में चौसा में, और पंद्रह सौ दूसरी बार 1540 में कन्नौज में। और ये दोनों लड़ाई इनके लिए इतनी खतरनाक हो गई कि इन्हें भारत छोड़कर ईरान की तरफ भागना पड़ा। ईरान में हुमायूं ने सफाविद शाह की मदद ली। उन्हें उसने 1555 में दिल्ली पर पुनः कब्जा कर लिया, परंतु उससे अगले वर्ष कहा जाता है कि उससे अगले वर्ष इमारत की दुर्घटना यानी कि सीढ़ी पे से गिरने से उनकी मृत्यु हो गई। अब जब इनकी मृत्यु हो गई 1556 में, 1555 में ये इन्होंने कह रखा है, लेकिन 1556 के शुरुआत में था, तो 1556 में फिर जिस समय अकबर की अवस्था तेरह वर्ष की थी, छोटी उम्र थी, अकबर सम्राट बना। उसके शासनकाल की तीन अवधियों, उसके शासनकाल को तीन भागों में बांटा गया है। पहला है 1556 और 1570 के बीच अपने अप, अपने संरक्षक बैरम खान और अपने घरेलू कर्मचारियों से स्वतंत्र हो गया। देखिए, तेरह वर्ष की अवस्था में जब अकबर सम्राट बना था तो इन्हें शासन का कुछ भी अनुभव नहीं था, क्योंकि छोटे छोटी आयु थे। तो वो जो अलग अलग प्रांतों को जीत रहा था तो वो किसके सहयोग से? बैरम खान के सहयोग से। तो बैरम खान से ये बाद में उसके साथ भी, उससे भी स्वतंत्र हो गया। उसने सूरी और अन्य अफगानों, निकटवर्ती राज्यों मालवा और गोंडवाना तथा अपने सौतेले भाई मिर्जा हाकिम और उज़्बेकों के विद्रोहों को दबाने के लिए सैन्य अभियान चलाए। पंद्रह सौ अड़सठ में सिसोदियों की राजधानी चित्तौड़ और पंद्रह सौ उनहत्तर में रणथंभौर पर कब्जा कर लिया। 1570 और 1585 के मध्य उन्होंने गुजरात के विरुद्ध विरुद्ध यानी कि उसके खिलाफ सैनिक अभियान चलाए। इन अभियानों के बाद उसने पूर्व में बिहार, बंगाल और उड़ीसा में अभियान चलाए, जिन्हें पंद्रह सौ उन्यासी अस्सी में मिर्जा हाकिम के पक्ष में हुए विद्रोहों ने और जटिल कर दिया। पंद्रह सौ पिचासी से 1605 के बीच अकबर के साम्राज्य का विस्तार हुआ। उत्तर पश्चिम में अभियान चलाए गए। सफाविदों को हराकर कांधार पर कब्जा कर लिया किया गया और कश्मीर को भी जोड़ लिया गया। मिर्जा हाकिम की मृत्यु के बाद मिर्जा हाकिम की मृत्यु के बाद काबुल को भी उसने अपने राज्य में मिला लिया। दक्कन में अभियानों की शुरुआत हुई और बरार, खानदेश और अहमदनगर के कुछ हिस्सों को भी उसने अपने राज्य में मिला लिया। अपने शासन के अंतिम वर्षों में अकबर की सत्ता राजकुमार सलीम के विद्रोहों के कारण लड़खड़ाई और यही सलीम आगे चलकर सम्राट जहांगीर के नाम से प्रसिद्ध हुआ। अब आगे देखिए, 1605 तक की यह घटना है। 1605 में जहांगीर की सत्ता शुरुआत हो जाती है और इनका शासनकाल 1627 तक चला। जहांगीर ने अकबर के सैन्य अभियानों को आगे बढ़ाया। मेवाड़ के सिसोदिया शासक अमर सिंह ने मुगलों की सेवा स्वीकार की, जबकि इसमें संदेहास्पद है। ncert है, ncert को हर एक एग्जाम में माना जाता है, लेकिन इसमें संदेहास्पद है क्योंकि कुछ लेखकों का ऐसा मानना है कि अमर सिंह ने महाराणा प्रताप से भी अधिक मुगलों को परेशान किया था। जहांगीर तो इनके सामने आने से भी डरते थे और ये मुगल से अपने पिता महाराणा प्रताप से भी ज्यादा घृणा करते थे, यानी कि नफरत करते थे। इसके बाद सिखों, अहोमों और अहमदनगर के खिलाफ अभियान चलाए गए जो पूर्णतः सफल नहीं हुए। यानी कि सिखों ने और अहोमों ने, अहोम एक जाति है, अहमदनगर के खिलाफ अभियान चलाए, लेकिन ये सक्षम सफल नहीं हो पाए। जहांगीर के शासन के अंतिम वर्षों में राजकुमार खुर्रम, जो बाद में शाहजहां कहलाया, ने विद्रोह किया। अब देखिए यहाँ पे इन्होंने, जहांगीर ने यानी कि शहजादा सलीम ने अपने पिता से बगावत किया था। फिर बाद में रा, राजकुमार खुर्रम यानी कि शहजादा खुर्रम ने शाहजहां के खिलाफ विद्रोह किया और शाहजहां की पत्नी नूरजहां ने शाहजहां को हाशिए पर धकल धकेलने के प्रयास किए जो असफल रहा। अब इसके बाद 1627 में विद्रोह करके राजगद्दी पर बैठा कौन? शाहजहां, और इनका शासनकाल सोलह तक चला। दक्कन में शाहजहां के अभियान जारी रहे। अफगान अभिजात खां जहान लोदी ने विद्रोह किया और वह पराजित हुआ। अहमदनगर के खिलाफ अभियान हुआ जिसमें बुंदेलों की हार हुई और ओरछा पर, ओरछा एक जगह का नाम है, कब्जा कर लिया गया। उत्तर पश्चिम में बल्ख पर कब्जा करने के लिए उज्बेकों के विरुद्ध अभियान हुआ जो असफल रहा, यानी कि उसमें ये हार गए थे। इसका परिणाम क्या हुआ कि कांधार सफाविदों के हाथ में चला गया। वहां के शासक थे।
सोलह सौ बत्तीस में अंततः अंतिम में क्या हुआ कि अहमदनगर को मुगलों के राज्य में मिला लिया गया और बीजापुर की सेनाओं ने सुलह के लिए निवेदन किया, यानी कि आपस में क्या मशवरा करने के लिए, यानी कि आपस में शांति वार्ता जिसको आप कह सकते हो, शांति वार्ता के लिए निवेदन किया था, रिक्वेस्ट किया था। सोलह सौ संतावन अंठावन में शाहजहां के पुत्रों के बीच उत्तराधिकार को लेकर झगड़ा शुरू हो गया। उसमें औरंगजेब की विजय हुई और दारा शिकोह समेत तीन भाइयों को औरंगजेब ने मौत के घाट घाट उतार दिया। शाहजहां को उसकी शेष जिंदगी आगरा में कैद कर लिया गया और आगरा के जेल में डाल दिया गया। अब औरंगजेब सोलह सौ अंठावन में गद्दी पर बैठा। सोलह सौ तिरसठ में उत्तर पूर्व में अहोमों अहोमों की पराजय हुई, लेकिन उन्होंने सोलह सौ अस्सी में फिर से विद्रोह कर दिया। उत्तर पश्चिम में यूसुफजई और सिखों के विरुद्ध अभियानों की को अस्थायी सफलता मिली। अस्थायी यानी कि अस्थायी सफलता नहीं थी। मारवाड़ के राठौर राजपूतों ने मुगलों के खिलाफ विद्रोह किया। उसका इसका कारण था उनकी आंतरिक राजनीति और उत्तराधिकार के मसलों में मुगलों का हस्तक्षेप, यानी कि उसके कह सकते हो कि उसमें जो उन्होंने बीच में खलल डाली थी उसके कारण। मराठा सरदार शिवाजी के विरुद्ध मुगल अभियान प्रारंभ में सफल रहे, लेकिन परंतु बाद में शिवाजी का अपमान किया किसने? औरंगजेब ने। और शिवाजी आगरा स्थित मुगल कैद खाने से भाग निकले। उन्होंने अपने को स्वतंत्र शासक घोषित करने के बाद मुगलों के विरुद्ध फिर से अभियान चलाए। राजकुमार अकबर ने औरंगजेब के विरुद्ध विद्रोह किया, जिसमें उसे मराठा और दक्कन की सल्तनत का सहयोग मिला। उसके बाद क्या हुआ कि इसमें वह सफाविद ईरान भाग गया। कौन? औरंगजेब, ऐसा कहा गया। अकबर के विद्रोह के बाद औरंगजेब ने दक्कन के शासकों के विरुद्ध सेनाएं भेजी। सोलह सौ पचासी में बीजापुर और सोलह सौ सतासी में गोलकुंडा को मुगलों ने अपने राज्य में मिला लिया। सोलह सौ अंठानवे में औरंगजेब ने दक्कन में मराठों, मराठे किसके लिए प्रसिद्ध थे? छापामार पद्धति युद्ध के लिए का उपयोग कर रहे थे, के विरुद्ध अभियान प्रबंध स्वयं किया। औरंगजेब को उत्तर भारत में सिखों, जाटों और सतनामियों, उत्तर पूर्व में अहोमों और दक्कन में मराठों के विद्रोहों का सामना करना पड़ा। उसकी मृत्यु के बाद उत्तराधिकार के लिए युद्ध शुरू हो गया, यानी कि इनमें उत्तराधिकार का कोई विशेष नियम नहीं था, ये बार बार युद्ध करते रहते थे। तो अभी के लिए फिलहाल इतना ही। अगले भाग में हम लोग पढ़ेंगे उत्तराधिकारी उत्तराधिकार की मुगल परंपराएं किस प्रकार थी, और उसी में हम समझेंगे अकबर का शासन मानचित्र के द्वारा कब कहाँ के इन्होंने विजय अभियान चलाया था और वहां पे कब इनकी सत्ता बनी थी। तो अभी के लिए फिलहाल इतना ही, धन्यवाद।